Yes, welcome my dear students. Yes class, today we are going to start our chapter number 3, 13, The Great Emperors. Yes class, हमारे आ, बहुत से ऐसे आ, राजा सम्राट थे जिनको महानता की उपाधि मिली है। यानी कि ऐसे सम्राट जिनको महान कहा गया है। तो यानी कि इस चैप्टर में क्या है? महान सम्राट। हम उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे कि हिस्ट्री में हम सब लोग जानते हैं कि बहुत से ऐसे राजा हुए, महाराजा हुए, सम्राट हुए, जिनको आज भी लोग याद करते हैं, जिनको लोग जानते हैं और उनको महान की उपाधि दी गई है, महान सम्राट की उपाधि दी गई है। तो इस चैप्टर में हम वही डिस्कस करने जा रहे हैं। Yes class, let us start. Now there, there are many king in India whose names are commonly appended with the phrase the great. बहुत से ऐसे राजा थे, महाराजा थे जिनको हमने महानता, महान उपाधि दी है। जैसे कि यहाँ पे कुछ दिए हुए हैं आपके एम्परा, एम्पायर, एम्परर और इधर दिए हुए हैं उनकी सल्तनत का नाम। तो हमें क्या करना है, उनसे उनको मैच करना है। तो let us start. Now the first one दिया है यहाँ अशोका, ठीक है। अब इनको आपको क्या करना है, अशोका को मैच कराना है, इन सबसे आपको मैच करनी है। तो अशोका कौन थे? He was the emperor of Maurya dynasty, यानी कि वो मौर्य के, मौर्य सल्तनत के सम्राट थे। तो अशोका को हमने किससे मैच करना है? दिस वन से। तो अशोका हमारे इनसे मैच हो गए, ठीक है। He was an emperor of the Maurya dynasty. Clear है। फिर इसी तरीके से हम आते हैं राजा राजा चोल, चोला। राजा राजा चोला कौन थे? तो उनको हमें मैच कराना है। He was a Chola king of Tamil Nadu. वो तमिलनाडु के चोला राजा थे, ठीक है। फिर नाउ कनिष्क। कनिष्क कौन थे? तो Kanishka is, he was a ruler of the Kushan emperor in Central Asia and part of north west India. तो हमें कनिष्क को इससे मैच करना है। फिर नेक्स्ट शिवाजी। तो महाराज शिवाजी कौन थे? महारा-, महान आपके, तो शिवाजी, शिवाजी को बहुत सब जानते हैं। He was a warrior Maratha king, वो मराठा किंग थे, तो हमें उन्हें उनसे मैच करना है। फिर now Akbar. Akbar was a famous, now he was an emperor of the Mughal dynasty, यानी कि वो मुगल साम्राज्य के एम्परर थे। क्लियर हो गया। इस तरीके से इस चैप्टर में हमने ग्रेट एम्परर के बारे में डिस्कस किया। क्लियर हो गया। Now Now after that come on to the next chapter, chapter number 14. हमारा क्या है? Seven wonders park. हम सब जानते हैं कि दुनिया में कितने अजूबे हैं? सेवन। तो Seven wonders हैं जो कि बहुत ही अचंभित हैं, जिनको जानकर, जिनके बारे में सुनकर हमको बहुत ही आश्चर्य होगा कि हाँ ऐसी भी कुछ चीज़ें होती हैं और ऐसी भी कोई जगह है। ठीक है, इस तरीके से हम इसमें यही डिस्कस करेंगे। तो let us start. Never been able to visit the seven wonder across the globe. Not to worry, you can now witness all of them in a single go. Seven Wonder Park in a Kota comprise of miniatures of all the seven wonder of the world. यानी कि आपका Seven wonders के बारे में यहाँ दिया हुआ है। ठीक है, तो हम एक एक वंडर्स के बारे में देख ले रहे हैं। तो फर्स्ट हम देखते हैं it depict the Mughal style of architecture. ये कौन है? मुग़ल सल्तनत के आपके आर्किटेक्ट है, आर्ट है। ये कौन सी ऐसी है? यहाँ पिक्चर दिया हुआ है तो हम सब अवेयर हैं क्योंकि ये इंडिया में है, इंडिया के आगरा में है। तो ये क्या है? ताजमहल। इसको मुग़ल सम्राट ने बनाया था। ठीक है, अपनी बेगम नूरजहाँ की याद में बनवाया था। क्लियर हो गया। फिर इसी तरीके से सेकेंड देखिए, it is a called the land of the dead. इसको हम क्या कहते हैं? लैंड ऑफ डेड, यानी कि मुर्दों का निवास स्थल जिसे कहा जाए। ठीक है, समाधि स्थल। तो ये क्या है? ग्रेट पिरामिड। तो ग्रेट पिरामिड मिस्र में है। इसको इसलिए कहा गया है लैंड ऑफ द डेड क्योंकि यहाँ पे इस पिरामिड में ये काफ़ी लंबा चौड़ा ये पिरामिड है। ये पिरामिड शायद कहा जा रहा है कि ये चाँद से भी दिखाई देता है। तो पता नहीं it's true और not, but कहते हैं कि ये इतनी ऊँची मीनार है कि इसको हम चाँद पे भी जाके इसकी देख सकते हैं, इसकी झलक छोटी सी। ठीक है, तो इसमें क्या है, बहुत से मिस्र के राजा महाराजाओं की समाधि स्थल इसमें बनाई गई है, यानी कि उनके दास दासियाँ, बहुत से जानवर इसमें दफन किए गए हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट हमारा थर्ड आता है, it is a statue of Lord Jesus. ये लॉर्ड जीसस का एक स्टैचू है जो बहुत ही लंबा चौड़ा, बहुत ही बड़ा है। इसे हम क्रिस्ट ऑफ रिडीमर कहते हैं। ठीक है, ये आ, क्रिस ये हमारे लॉर्ड जीसस का ये है यहाँ पे। ठीक है, तो ये भी बहुत सात अजूबों में से एक अजूबा ये भी है। ठीक है, फिर नेक्स्ट हमारा यहाँ पे दिया हुआ है this one, it mark the hundred anniversary of French Revolution. French Revolution के सौवीं एनिवर्सरी पे ये एफिल टावर बनाया गया था। लोग, ये भी बहुत ही ऊँचा टावर है। हाँ ठीक है, इसमें भी बिना किसी ज़्यादा धातुओं का यूज़ नहीं किया गया है। ये भी रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में ये है, ये अजूबा, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपका आता है it is the bell tower of a cathedral, यानी कि पीसा की मीनार जिसे कहा गया है, लीनिंग टावर, पीसा की मीनार कहा गया है। ठीक है क्लास, इसी तरीके से फिर नेक्स्ट आपका दियो it's a mark of freedom and the democracy of US, यानी कि ये क्या थी, ये डेमोक्रेसी ऑफ यूएस और फ्रांस की ये एक दोस्ती की यादगार था, ये स्टैचू ऑफ लिबर्टी ये शो करता है। ठीक है क्लास, फिर नेक्स्ट आपका आता है it is a huge amphitheatre. ये कहाँ पे है, ये कोलोजियम, ये कोलोजियम है, ये बहुत ही बड़ा एम्पीथिएटर है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों का एक साथ बैठने की यहाँ पे अरेंजमेंट था, ये सबसे ज़्यादा बड़ा है। और यहाँ पे बहुत सी सभाएँ आयोजित की जाती थी, बहुत सी खेल प्रतियोगिताएँ हुई हुआ करती थी, जिसमें ढेर सारे लोग यहाँ पे शामिल हो सकते थे। ठीक है, इस तरीके से बहुत से ऐसे गेम्स वगैरह हुआ करते थे, फाइटिंग वगैरह हुआ करती थी इंजॉयमेंट के लिए। तो यहाँ पे इकट्ठे बहुत सारे लोग एक साथ बैठ सकते थे। क्लियर हो गया। इसी तरीके से हमारे ये Seven wonders हैं। ठीक है, उसके बाद फिर आपको क्या करना है, अपनी बुक्स में इनको फिल करना है। ठीक है, आपको chapter number thirteen and chapter number fourteen you have to do in a book. बाकी जब हम पीडीएफ में देंगे तो बाकी उसमें हम कंप्लीट करेंगे। Okay, I hope you all are clear and thank you for today class.